तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा आपने अउतारों विशे तो घणू एवु जाने उछे के जे चमतकारिक लागे अनेक रामकथामा पुझ्य मोरारी बापुने एम कहतना साम्भला छे के माता काउशल्यना कक्ष्मा दिव्य प्रकास छवायो ने चतुर भुजधारी श्री राम अउतर्या पड़ पची माताना कहवा थी तेओ द्वी भुजधारी मानव बन्या ने पची जन्म लेता बालक जेवडा नानकडा बन्या ने पची मानव बाल जन्म वक्ते रडे तेम श्री राम रडेया भगवान श्री कृष्ण पन कोटली मां जन्मी ने टोपली मां सुता-सुता पोतानो पग लंबावी यमुना वच्चे मार्ग बनावाम सफ़ड आया त्यारे आपन ने सामर्थे धारी श्री कृष्ण प्राप्त थाया आउतारी पूरुषो जन्म न थी लेता पर तेवनू प्रागट्य थायी छे एम एथी आपने कहता हुई ये छी ये पन शो बुद्ध पूरुषो पन जन्मत्ती आस्चरे सर्जे छे आवी अनेक कठावतो छे परंतुएना प्रमाणो पन छे आने उपलप्ध प्रामाणो प्रतिती जनक्षे एटले तेने कल्पित मानीलेवानू कोई कारण न थी आउतारो पचिती जे क्रम्मा आवे छे तेवा केटलाक बुद्ध पुरुषो ना जन्मनी वातो रोमांचित करे तेवी छे हां वर्षो पहला ना आ कथानको होवा थी जन्म समय थेल विशिस्ट घतनाओ चमतकार जेवी जरू लागे पन विगतो मां भारो भार तत्य छे अने तेना एक करता वदू आधार हो छे पार्सी धर्मना धर्मगुरू अने समर्थ बुद्ध पुरुष अशो जर्त्रुस्त जन्म्या त्यारे रडया न थी पन जन्म समय उपस्थित परिचारी काओनी आश्चरी भरी नजरो वच्चे तेवो हस्ता हस्ता जन्म्या माताना गर्बने छोडी संसार्मा प्रवेष्टु भालक आ लोकनी चिन्ताने लईने रडता रडता जन्मे छे ए सर्व स्विक्रूत छे तबी भी विग्णान तो यू कहे छे के जन्मतु भालक न रडे तो तेने धब्बो मारी रडाव आमावे छे अने रडवाथीज नवजात बालक नू श्वसंत अंत्र नियमित कारियरत थाई छे परन्तु जर्थ्रूस्त ना जन्मवक्ते एथी उल्टू थयू तेवो हास्य साथे आउतर्या मान्यता छे केमना हास्य ने लईनेज पार्सी कों हास्य नी छोड़ो उडाटी रही छे अने ओशो तो कहे छे के पार्सियों के धर्मगुरू खुद हस्ते हुए प्रगट हुए इसी लिए पार्सियों में कोई साधू या स्वामी नहीं हुआ तावो ती किंग ना सर्जक अने तावो उपनिशद ना उदगाता लाओजसू तो एसी वर्षनी उम्मर सुधी पोतानी कुँआरी माताना गर्भ मा रया एक्यासी मा वर्षे सफेद वाल ने दाडी साथे जन्मलेनार लाओजसू ना मातानू तरतज मृत्यू थयू आने तेमनों प्रकाश लाओजसू मा विलिन थय गयो जिसस क्राइस्ट अने लाओजसू बनने वर्जिन मधरना संतानों छे जमनेवू सहचनाती सव भगवान बुद्ध कहया छे ते बुद्ध तो उभाउबत जन्मया छे आजे गड़े नव उत्रे विवाद छे बुद्धिना माता उभाहता त्यारे सिध्धार्त अउतर्या औने सिध्धार्ज पोताना पग उपर उभरया एटलूज नहीं तेवो पग पर स्थीरूबा थाया ने तरत उत्तर तरफ साथ पगलां चालेया औने आठमा पगले उभाराई सत्य उच्चारवाला गया तेमना माता ने सफेद हाथी स्वप्नमा आज्यानू शांस्तर नोंजे छे आने पछी दिव्य बाळत तरीके बुद्धनों जन्म चमतकार समान ठाई छे जमना नामे एक महान गरंथ छे ते अश्टावक्र गिताना उपदेशक अश्टावक्र जीत हो आश्चरे मां गर्काव थाई जाए ते वी रिते जन्म चे कहे छे के उदालक नामना परम गुनानी गुरू पासे कितलाई शिश्यों वेद अने शांस्तरों सिख्या कहोदा थी प्रसन न थे उदालके पोतानी दिकरी सुजाता साथे तेना लगन करया आने एदंपती त्याज रही उदालक ने मदद करवा लागियो सुजाता गर्भवती बनी आने पीता तथा पती सांथेज रेवा लागि गर्भमा रहेलू बालक कहोदा पासे थी शास्त्र ग्नान सांबरतू अतू जोके कहोदा नी मास्तरी न होवा थी गर्भस्त बालके भावी पिता ने गर्भमा थी पड़कार फेंक्यो अने कईू शास्त्रमा ग्नान क्याई चे ग्नान तो स्वयम माँ चे आ सांबली पंडित पिता गुस्से भराया अने गर्भस्त शिशू ने श्राप दिदो के तू आठे अंगो थी विकलांग जन्मेश खरे खर जन्म समय आठ अंगे वांकू छुकू बालक उतर्यू अने तेथी ते अश्टावक्र केवाय। जे अश्टावक्रे बार वर्षनी उम्मरे राजा जनक ना गहन प्रस्नों ना जवाब आपया अने जे जवाब आपया तेने अश्टावक्र गीता केवम आविय। पुत्र ना लक्षन पार्णा मा थी पर बुद्ध पुरुषना लक्षन तो जन्म पुर्वे थी। तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा